दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है हमारी खास वीडियो में। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप यदि कोई भी नया बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो उसका हिसाब किताब कैसे रखा जाता है, क्योंकि आप लोगों ने बहुत सारे ऐसे बिजनेसमैन को देखा होगा कि एक ही साल के अंदर उन्हें अपनी दुकान या अपना कोई भी बिजनेस जो वे स्टार्ट करते हैं बंद करना पड़ जाता है। उसके पीछे कारण होता है कि वे अपनी दुकान का हिसाब किताब नहीं रखते, वे अपना उधार खाते का हिसाब किताब नहीं रखते। और बिजनेस को यदि ग्रोथ करना है तो दुकान का हिसाब किताब रखना बहुत ज़रूरी है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि यदि आपका भी कोई बिजनेस है, हिसाब किताब सभी बिजनेस में रखना ज़रूरी होता है। और, और मैं गारंटी से कह सकता हूँ कि ऐसे सिर्फ नए दुकानदार ही नहीं, पुराने दुकानदार भी ऐसे हैं जो अपनी दुकान का हिसाब किताब नहीं रखते। ख़ास तौर पर वे ना किसी डायरी को मेंटेन करते हुए वे लोग हैं जिन लोगों की दुकानें अच्छी चल रही है। मगर यहाँ पर मैं न्यू बिजनेसमैन को ले रहा हूँ कि जिनकी नई दुकान खुली है वे अपना हिसाब किताब कैसे रखें। देखिए, दो इम्पोर्टेंट पॉइंट होते हैं हिसाब किताब रखने के। आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि TEJAS VLOGS चैनल पर बहुत ही इंपॉर्टेंट बिजनेस संबंधित टिप्स आती रहती है। तो आइए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Prahalad Singh. दोस्तों हिसाब किताब रखने के लिए या तो आपको डिजिटली होना पड़ेगा या फिर आपको एक डायरी मेंटेन करनी पड़ेगी। डिजिटली मैं इसमें नहीं बता रहा हूं, मैं आपको इसमें केवल बताऊंगा कि डायरी मेंटेन करके आप अपनी दुकान का हिसाब किताब रख करके किस तरीके से अपने बिजनेस को बढ़ा सकते हैं। तो इसके लिए हिसाब किताब रखना बहुत ज़रूरी होता है और वो हिसाब किताब कैसे रखोगे ये आप इस ध्यान से सुन लीजिए। सबसे पहले मैं बात कर रहा हूँ उधारी की। जब आप उधार किसी को माल देते हैं तो आप एक बहुत बड़ी गलती करते हैं, आप उस पर डेट तो डाल देते हैं, आप उस पर पैसे भी लिख देते हैं कि इतने का उधार गया, जिस व्यक्ति ने लिया उसका नाम भी लिख देते हैं, मगर वे प्रोडक्ट नहीं लिखते जो जो प्रोडक्ट वो बंदा लेकर के गया था। दूसरी गलती करते हैं, सपोज कीजिए किसी को आपने उधार दिया एक हज़ार का और वो आपको पंद्रह दिन बाद पाँच सौ रुपये जमा करके गया, तो उन पाँच सौ रुपये के आगे आप सिग्नेचर नहीं कराते, फिर भूल चूक हो जाती है। कस्टमर कहता है कि मैंने आपको सात सौ दिए थे, आप कहते हो कि आपने पाँच सौ दिए थे, आप लिखा हुआ भी दिखा देते हो तो कस्टमर कहता है कि आपने पाँच सौ लिख दिए हो कि मेरे तो याद सात सौ ही है, तो वो जो आपको नुकसान होने वाला है वो ख़त्म हो जाता है सिग्नेचर करने के बाद। दूसरा इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि ये जो उधार वाला सिस्टम है, यदि आपके पास मोबाइल है या कंप्यूटर है तो खाता बुक जैसे ऐप, बहुत सारे ऐप हैं उनके ज़रिए आप उधार की लिस्ट तैयार करें, क्योंकि उसमें आपको नुकसान नहीं होगा, उसमें हमेशा आपको फ़ायदा होगा। कोई कस्टमर आपकी दुकान पर भी नहीं आ रहा है तो उसको आप मैसेज के द्वारा सूचना दे सकते हैं कि आपका इतना बैलेंस बाकी है, आप जमा करा सकते हैं, या कोई जमा करके जाता है तो आप उसको बता सकते हैं कि आपने इतना जमा किया है और आपको इतना अभी और देना है। तो दोस्तों ये तो थी उधार की बात। अब मैं बताता हूँ कि आप अपनी दुकान के अंदर किस तरह से माल मेंटेन करोगे। आपको कैसे पता चलेगा कि आपका माल कौन सा ज़्यादा बिक रहा है, आपको कैसे पता चलेगा कि कितना माल बिका है, कितना माल बाकी है और कितना माल या कौन सा माल हमें मंगाना है सबसे ज़्यादा। तो इसके लिए आपको एक डायरी मेंटेन करनी पड़ती है और उस डायरी में आपको पाँच कॉलम इम्पोर्टेंट बनाने पड़ते हैं। कॉलम मेरी स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा। पहला दिनांक, दूसरा माल की खरीदी, तीसरे कॉलम में लिखना है आपको माल की बिक्री, चौथे कॉलम में आपको लिखना है कौन सा माल बिका है। सपोज कीजिए आपको रेडीमेड गारमेंट की है और आपकी जीन्स, जैसे कि जीन्स बिकी है आपकी आज के दिन में, तो डेट नोट करके आपको उस जीन्स का नंबर डालना है। जैसे बत्तीस नंबर की जीन्स बिकी है, चौंतीस की बिकी है या अट्ठाईस की बिकी है। इससे आपको एक बड़ा बेनिफिट होगा फ्यूचर में कि आपको महीने के आखिर में जब आप अपनी डायरी को देखोगे तो आपको ये पता चल जाएगा कि सबसे ज़्यादा माल हमारा कौन सा निकल रहा है और आप अपने पैसों की बचत कर सकते हैं। जब आपके पैसों की बचत होगी माल ख़रीदारी में तो आप अपनी दुकान के अंदर और ज़्यादा प्रोडक्ट भर सकते हैं। तो दोस्तों ये पॉइंट्स आपको लिखना बहुत ज़रूरी है और उसके आगे आपको लिखना है नेक्स्ट कॉलम में मार्जिन, कि आपने कितना मार्जिन किससे लिया है। यदि आपकी फिक्स दुकान है तो आपको ये लिखने की भी ज़रूरत नहीं, क्योंकि फिक्स दुकान में ट्वेंटी परसेंट का मार्जिन लेना है या ट्वेंटी फाइव का लेना है, जितना भी है वो आपको पता रहता है। जितने भी बड़े दुकानदार होते हैं उनको क्या होता है, आपने देखा होगा कि कोई भी व्यक्ति माल लेके जा रहा है तो वे ना तो डायरी मेंटेन करते और ना ही उस पर कुछ मार्जिन लिखते। आपने देखा नहीं होगा जहाँ पर भीड़ लगी होती है दुकानों के ऊपर। तो दोस्तों वे क्यों नहीं करते? क्योंकि वे वर्बली अपने शाम के समय जब दुकान बढ़ाकर चलते हैं तो अपने गले में नोट गिनते हैं और जितने भी उनकी दुकानदारी हुई उस दुकानदारी में वे लोग अपना मार्जिन निकाल लेते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि हमने 20% मार्जिन से नीचे किसी को दिया ही नहीं, तो अपना जितना भी सेल हुई उसमें से 20% का मार्जिन निकाल लेते हैं, इसलिए उन्हें ज़रूरत नहीं पड़ती मेंटेन करने की। लेकिन वे रोज़ाना शाम को अपने जो रैक में माल लगा हुआ है उस माल को देख करके ज़रूर जाते हैं। ज़्यादातर तो जिनके पास अच्छी खासी भीड़ होती है वे अपना पूरा प्रोडक्ट मेंटेन करके चलते हैं, कोई कमी नहीं होती और वे सभी आइटम की पूर्ति हमेशा करते रहते हैं। उनका एक रेगुलर काम होता है कि हर पंद्रहवें दिन उन्हें माल लाना है। जो भी माल उन्हें शॉर्ट दिखता है दुकान में, अपना पंद्रहवें दिन मार्केट में जाते हैं और माल लेकर के आते हैं। लेकिन नए दुकानदार या नए बिजनेसमैन इसे करने में असमर्थ होते हैं, इसलिए उनको अपनी एक डायरी मेंटेन करनी पड़ेगी। ये पांच कॉलम इस तरह से बनाने पड़ेंगे। रोजाना आपको अपनी डायरी मेंटेन करनी पड़ेगी और उस डायरी में आपको जो कॉलम है ख़ास तौर पर आपको प्रोडक्ट लिखना पड़ेगा कि आज की तारीख में ये प्रोडक्ट सेल हुआ है। क्योंकि देखिए नई दुकानदारी में क्या होता है कि एकदम से ग्राहकों की लाइन नहीं लगती और आपको एक्सपीरियंस धीरे धीरे होता जाता है और आप जो एक्स्ट्रा माल है जो बिक नहीं रहा उसको माल लाने से बच जाते हैं और पैसा इन्वेस्ट उस प्रोडक्ट पर करते हैं जिस प्रोडक्ट की ख़रीदारी आपके पास ज़्यादा हो रही है। इससे अलग एक पॉइंट और मैं आपको बता देता हूं कि बहुत सारे लोग नई दुकानदारी में क्या गलती करते हैं कि एक छोटी सी डायरी अलग से मेंटेन नहीं करते। जो माल उनकी दुकान पर नहीं है, कस्टमर ने मांगा तो उसे वे नोट नहीं करते। जो कस्टमर मांग रहा है उसे एक छोटे से पेज पर नोट करें और जब भी आप माल लेने के लिए जाए तो उस डायरी को देखें कि कस्टमर ने हमसे ये माल मांगा था और हमारी दुकान पर नहीं था, तो आपको वो माल सबसे पहले लाना ज़रूरी होता है। तब आपकी दुकान ग्रोथ करती है, तब आपको कभी भी बिजनेस बंद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये हिसाब किताब रखना बहुत ज़रूरी होता है। और, और देखिए हिसाब किताब रखने के लिए आपको सबसे पहले अपनी रैक के अंदर नंबर वाइज क्लोथ्स लगाने पड़ते हैं। जैसे कि 28 नंबर है, 28 नंबर के एक रैक के खाने में लगाएंगे, 30 नंबर के अलग लगाएंगे, 32 के अलग लगाएंगे। उसमें आपको सेट वाइज रखने में प्रॉब्लम होगी। सेट वाइज नहीं रखना चाहिए कभी भी, क्योंकि जब भी कोई कस्टमर आता है वो कहता है हमें 30 नंबर के आप जीन्स दिखा दीजिए, तो आपके रैक में जितनी भी 30 नंबर की जीन्स हैं आप उनको एक एक करके दिखा सकते हो। यदि आप सेट वाइज रखोगे, यानी कि 28, 30, 32, 34, 36 इस तरह का सेट पूरा रखोगे एक ही खाने के अंदर, तो आपको नंबर ढूंढने में तकलीफ होगी। आपको ये भी नहीं पता चलेगा कि कौन सा माल बिक रहा है, कौन से नंबर का बचा हुआ है। तो इसलिए ये गलती बिल्कुल ना करें। रैक में जब भी लगाए तो नंबर के हिसाब से लगाए। ये इसी तरह से शर्ट है, एम साइज़ की शर्ट है, एम के खाने में लगाए, और एल साइज़ की शर्ट है, एल के खाने में लगाए, एक्सेल की शर्ट है, एक्सेल के खाने में लगाए। और दोस्तों रोज़ाना जब भी कस्टमर आपसे माल लेने के लिए जाता है और आप उस कस्टमर को माल दे, तो आप उसे ज़रूर ये कहे कि सर अभी हमारी नई दुकान है और हम कोशिश कर रहे हैं कि आपको एक बेहतरीन और अच्छा प्रोडक्ट सस्ते रेट में दे सकें। यदि हमारे प्रोडक्ट में कोई कमी है तो आप अगली बार ज़रूर आइएगा और हमें बताइएगा कि हमारे प्रोडक्ट में क्या कमी थी, तो हम उसको सुधारने की कोशिश करेंगे। तो ये एक दिमाग पर इफ़ेक्ट ऐसा पड़ता है कस्टमर की, तो कस्टमर कहता है कि यार ये दुकानदार बहुत ही ईमानदार है, ये हमसे कभी धोखा नहीं करेंगे। और जब भी आपका विश्वास बन जाएगा तो समझ लीजिए कि कस्टमर आपकी दुकान पर रेगुलर हो जाएगा। डायरी इसे रोज़ाना मेंटेन कीजिए। मेंटेन करने के बाद जब भी आप माल लेने के लिए जाए तो उसमें देखें कि पूरे महीने में सबसे ज़्यादा प्रोडक्ट कौन सा निकल रहा है और आप अपना मार्जिन देखें कि यदि आप चार सौ रुपये की जीन्स ला रहे हैं तो कस्टमर आपको साढ़े चार सौ से ऊपर नहीं दे रहा है, तो आप ख़रीदारी में पैसा बचाए, यानी कि चार सौ वाली ना लाए, तीन सौ अस्सी रुपये वाली लाए, क्योंकि कस्टमर सवा चार सौ से ऊपर नहीं बढ़ रहा है या साढ़े चार सौ से ऊपर नहीं बढ़ रहा है। आप कस्टमर को ज़्यादा फोर्स नहीं कर पाओगे क्योंकि आपके कंपटीटर में बैठे हुए दूसरे दुकान वाले वे तुरंत उस कस्टमर के जाने पर उन्हीं के रेट के मुताबिक दे देंगे। इस वजह से आपको कस्टमर के मुताबिक ही ढलना है, अपने मुताबिक कस्टमर को आप नहीं ढाल पाओगे। इसलिए आपको डायरी मेंटेन करके चलनी पड़ेगी, फिर ना तो आपका बिजनेस डाउन होगा, आपका बिजनेस बढ़ता जाएगा। और ये देखिए कोई भी नया दुकानदार हो उसका बिजनेस एकदम से नहीं बढ़ता, धीरे धीरे बढ़ता है। बस वो जो धीरे धीरे चल रहा है आपको उसको ही पकड़ना है। यदि आपने वो भी छोड़ दिया तो आपकी दुकान एक साल बाद ही बंद होने की कगार पर पहुंच जाती है। ये बहुत बड़ी कमी होती है नए बिजनेसमैन के अंदर। शुरू शुरू में तो उत्साह के कारण वे अच्छा माल कर देते हैं, अच्छा ध्यान देते हैं, मगर जैसे ही कस्टमर कम आने शुरू होते हैं तो फिर वे अपना ध्यान उस पे से हटाने लगते हैं, एक निराशा उनके मन में होने लगती है। बस उस निराशा से दूर रहना है आप लोगों को और उम्मीद अपने मन में हमेशा बना करके रखनी है कि कभी भी हमें निराश नहीं होना है, पॉजिटिव हमेशा आपको सोचना है और कोशिश करते रहना है। यदि आपकी किराए की दुकान है तो आपको रोज़ाना उसका किराया निकाल करके अलग रख लेना है। और दोस्तों एक ख़ास बात और बता देता हूँ, दुकान खुलते ही घर के खर्चे में या अपने पर्सनल खर्चे में आपको उसमें से पैसा नहीं लेना है। कम से कम छः महीने भूल जाइए आप। दुकान में जब भी पैसा आपकी सेल होगी तो उस पैसे को आपको दुकान में ही वापसी लगाना है, तब आप ग्रोथ कर पाओगे, अपनी दुकान को बढ़ा पाओगे। और यदि आपने दुकान में से खर्चा लेना शुरू कर दिया तो समझ लीजिए आप डाउन होते चले जाओगे। और एक ख़ास बात और मैं आपको बता देता हूँ, बिजनेस यदि नया आप स्टार्ट कर रहे हो, किसी कोई सा भी बिजनेस हो, तो आपको लोन से भी बचना चाहिए, आपको किसी भी तरह के क्रेडिट कार्ड से भी बचना चाहिए। आपके पास यदि कोई लोन पहले से है तो आपको उसके क्लियर कर लेना चाहिए। और जितना भी आपका बचत का पैसा है, जितना आपने जोड़ रखा है पैसा, वो कभी भी पैसा पूरा नहीं लगाना चाहिए। उसमें से आपको बैकअप के लिए हमेशा पैसे बचा कर रखना चाहिए। चाहे आपको दुकान खोलते समय अपने दोस्तों से उधार लेना पड़े, कोशिश यही करें दोस्तों से, रिश्तेदारों से पैसे उधार लेकर के आप दुकान स्टार्ट करें, मगर जो आपकी बचत का पूरा पैसा वो पूरा पैसा ना लगे, क्योंकि आपको बैकअप की ज़रूरत पड़ने वाली है नए बिजनेस में। तो इन पॉइंट्स को आपको ध्यान में रखना है, डायरी को ऐसे मेंटेन करना है जैसे मैंने आपको बताया। और आप उधारी के लिए खाता बुक जैसे ऐप को डाउनलोड करें, क्योंकि ये सबसे अच्छा ऑप्शन होता है। इसमें ना तो कस्टमर परेशान होता है और ना ही दुकानदार को कोई गलत फहमी या दुकानदार को कोई नुकसान होता है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच हमारी वीडियो देखने के लिए। Thank you so much.